तो आज के इस लेक्चर में मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूं कुछ टिप्स एंड ट्रिक्स। ऐसी कौन सी टिप्स और ट्रिक्स है जिससे आप b pharmacy semester exam में अच्छे मार्क्स ला सकते हो। हमारे पास तीन सेक्शन होते हैं, section A, section B, section C. कोई भी एग्जाम पैटर्न ले लो आप, चाहे आप आरयूएचएस का ले लो, एकेटीयू यूनिवर्सिटी का ले लो, यूटीयू यूनिवर्सिटी का ले लो, तीन सेक्शन होते हैं, section A, section A, B and C. तीन आपके पास सेक्शन है, ठीक है। और जनरली जो सेक्शन सी होता है वो फाइव मार्क्स का होता है। अब कोई बच्चा कमेंट करके ये नहीं कहेगा सर हमें फिफ्टीन मार्क्स का आता है, अरे आता तो है ना। चलिए, जो सेक्शन बी होता है वो टेन मार्क्स का होता है, एक जनरल आइडिया दे रहा हूं मैं। और जो सेक्शन ए होता है वो टू मार्क्स का होता है, ठीक है, ये एक जनरल आइडिया। अब बात करें हमें कौन सा सेक्शन सबसे पहले अटेम्प्ट करना चाहिए, तो मेरी नजर में आपको सेक्शन बी सबसे पहले अटेम्प्ट करना चाहिए, क्योंकि सेक्शन बी में जो दो क्वेश्चन रहते हैं वो टेन मार्क्स के रहते हैं, और टेन मार्क्स के क्वेश्चन सबसे पहले आपको अटेम्प्ट करने चाहिए, क्योंकि टेन मार्क्स से रिलेटेड आपको जितना भी आता है आपको लिख देना है उसमें, फिर उसकी टेंशन खत्म, ठीक है। तो सबसे पहले मेरे अकॉर्डिंग सेक्शन सी आपको अटेम्प्ट करना चाहिए। क्यों? क्योंकि सेक्शन सी में टेन मार्क्स का क्वेश्चन है और टेन मार्क्स के क्वेश्चन में आपको जितना आता है उतना लिखना चाहिए। मिनिमम आपको सात आठ पेज लिखने हैं, मिनिमम सात से आठ पेज लिखने ही हैं, और इतने लिखोगे तभी अच्छे मार्क्स मिलेंगे। क्योंकि कई बार डिपेंड करता है चेकर कौन है। अगर मैं हूं तो मैं अच्छे से पढ़ के बताऊंगा, पर किसी चेकर का मूड खराब है, उसने देखा आपने पांच ही पेज लिखे, हालांकि आपका कंटेंट बहुत अच्छा है, आपका कंटेंट लाखों में एक है, पर आपने चार पांच पेज लिखे हैं तो वो चार नंबर दस में से पांच नंबर करके आपको, तो फिर आप बोलोगे सर मैंने तो इतना अच्छा कंटेंट लिखा, मेरे तो चार पांच नंबर आए, तो यही फर्क हो जाता है। तो पेज लिखने हैं, पेज तो लिखने हैं, और क्वालिटी कैसे लिखनी है देखो, अगर आप सेक्शन सी स्टार्ट कर रहे हो या सेक्शन बी स्टार्ट कर रहे हो, कोई बड़ा क्वेश्चन आप स्टार्ट कर रहे हो, ठीक है, जैसे दस नंबर का आपने स्टार्ट किया, तो सपोज करो दस नंबर में क्वेश्चन आया एड्स का। चलिए पैथोफिजियोलॉजी में एड्स सबकी फेवरेट बीमारी है ना? नहीं सर, एड्स कौन चाहता है, हैं? एड्स तो होए ना किसी को, दुश्मन का भी ना होए, क्योंकि एड्स में तो इम्यून सिस्टम खत्म हो जाता है। तो अब एड्स को लिखेंगे कैसे? एड्स लिखने के काफी सारे तरीके हैं। कुछ बच्चे क्या करते हैं, सीधा बुक का छापना शुरू, ऐसे रट्टा मार के ऐसे ऐसे रट्टे मारते हैं, ऐसे नहीं करना भाई, ऐसा लगता है जनरेटर चल रहा है। ना ना ना, एड्स के लिए सबसे पहले आप क्या लिखोगे, एड्स की इस तरह से full form, acquired immuno deficiency syndrome. फिर लिखना कि एड्स किससे होता है, एचआईवी वायरस से होता है। फिर लिखना कि एचआईवी वायरस की फैक्ट्री कौन कहलाती है एड्स में, मैक्रोफेज कहलाती है। थोड़ा जनरल इंट्रोडक्शन लिखो, ठीक है। एड्स के लिए टेस्ट लिख दो, थोड़ा जनरल इंट्रोडक्शन लिखो सजाकर, क्योंकि एग्जामिनर आपकी कॉपी चेक करेगा। एड्स का क्वेश्चन उसने देखा टेन मार्क्स में है, वो चेक करने आया, तो वो ऐसा थोड़ी ना करेगा लास्ट पेज जाके लास्ट लाइन चेक करेगा, ऐसा थोड़ी ना होता है। एग्जाम की पहली लाइन चेक करेगा ना आपकी पहले पेज की पहली लाइन के लिखा क्या है बंदे ने। अगर आपने अच्छा लिखा होगा तो एग्जामिनर का मूड सही, अगर आपने थ्योरी शुरू कर दी होगी the AIDS is a disease, it is a viral disease, ऐसा वैसा शुरू कर दिया, तो एग्जामिनर सोचेगा यार ये रट्टाफिकेशन है, पांच मार्क्स दस में से। और जिसका आंसर इस तरह से है, वेल मैनेज्ड आंसर है, तो उसको सात से आठ मार्क्स तो मिलेंगे, पक्की बात है। सर पूरे क्यों नहीं? अरे पूरे आज तक किसी को मिले हैं क्या यार? चलिए, तो हमने देखा सबसे पहले हमें सेक्शन सी करना चाहिए टेन मार्क्स का, I mean section B ten marks का, ठीक है। अब हमें करना चाहिए उसके बाद फाइव मार्क्स के क्वेश्चन, क्योंकि फाइव मार्क्स के क्वेश्चन में जितने आपको आते हैं उतने कर दो। अब कई बच्चे बोलते हैं सर हम टेन मार्क्स के करते हैं, फाइव मार्क्स के करते हैं, तो टाइम मैनेजमेंट नहीं हो पाता। तो एक काम कीजिएगा, आप सबसे पहले आप टेन मार्क्स के ही कीजिए, उसके बाद आपको फाइव मार्क्स के जितने आते हैं आप उतने कीजिए। और अगर आपको मान लो सारे ही आते हैं और आपके पास टाइम सिर्फ थर्टी मिनट लेफ्ट है और आपके दो क्वेश्चन यहाँ छूटे, तो यहाँ के छोड़ो, सेक्शन ए पे आओ, क्योंकि वो टू टू मार्क्स का क्वेश्चन है और फिर वहां पे ध्यान दो। तो बच्चों के ये कमेंट भी आते हैं कि सर सेक्शन सी में कितना लिखे हैं, बी में कितना लिखे हैं, चलो वो भी बता देता हूँ, और आंसर कैसे लिखना है वो भी बता देता हूँ, रिएक्शन कैसे लिखनी है वो भी बता देता हूँ, ध्यान से सुनते जाओ। देखो अगर टेन मार्क्स का क्वेश्चन है तो कम से कम सात से आठ पेज, फाइव मार्क्स का क्वेश्चन है तो तीन से चार मिनिमम बोल रहा हूं मैं, मिनिमम। और टू मार्क्स का क्वेश्चन है तो पांच लाइन से आगे मत बढ़ना, काफी है पांच लाइन। और पांच लाइन में एग्जाम्पल हो जाए तो चार चांद लग जाएंगे। जैसे C S F, cerebrospinal fluid का क्वेश्चन आ गया टू मार्क्स में, तो क्या लिखोगे? सी एस एफ की फुल फॉर्म लिख दोगे सेरिब्रोस्पाइनल फ्लूइड, फिर लिख दोगे कि ये हमारे ब्रेन की लेयरिंग में मिलता है, इसका काम होता है बायोएंसी प्रोवाइड करना ब्रेन को और प्रोटेक्शन का काम होता है, तो ये सब आप लिख सकते हो, ठीक है। अब सी एस एफ के बारे में इतना ही काफी है। बच्चे क्या करते हैं, सी एस एफ इज ये, सी एस एफ इज वो, सी एस एफ, सी एस एफ, अरे आप दो पेज लिख दो, डेढ़ पेज लिख दो, मिलेगा तो कितना, टू ही मार्क्स ना है, तो कितने का, टू ही मार्क्स का ना। तो फिर हमें उस अकॉर्डिंग देखना है, हमें एग्जामिनर की सोच देखनी है कि वो किस तरह से चेक करेगा। एक काम करो, आप खुद को एग्जामिनर मानो और आप सोचो कि मैं किस तरह से कॉपी चेक करूंगा। आप खुद एग्जामिनर हो और आपको मान लो मैंने एक क्वेश्चन दिया रिप्रोडक्शन का, चलो ठीक है आप एग्जामिनर हो, आपने मुझे क्वेश्चन दिया रिप्रोडक्शन का, ठीक है सर रिप्रोडक्शन, हाँ भैया रिप्रोडक्शन, प्लेलिस्ट में लिंक है, देख लेना, बहुत अच्छे से पढ़ाया, एकदम डिटेल नॉलेज में, जिंदगी भर काम आएगा। तो आपने मुझे क्वेश्चन दिया रिप्रोडक्शन का, तो मैं अटेम्प्ट कर रहा हूं, तो सबसे पहले मैं कैसे अटेम्प्ट करूंगा?
ऐसा थोड़े ना करूंगा, वो बुक की language, reproduction is a process in which we reproduce living organism, पता नहीं क्या क्या। अपन ऐसे स्टार्ट करेंगे। देखो रिप्रोडक्शन क्या है, क्यों जरूरी है, रिप्रोडक्शन में male reproductive part, female reproductive part, reproductive area, testis का क्या काम है, स्पर्म फॉर्मेशन कैसे हो रहे हैं, ओवम फॉर्मेशन कैसे हो रहा है, ओवम और स्पर्म में मिलन कैसे हो रहा है, ये सब स्टार्ट करेंगे। तो पहले इंट्रो दो, अच्छे से सजाओ स्टार्टिंग को, बीच में तुम जितनी थ्योरी लिखनी हो लिखो। और कभी भी थ्योरी ऐसे मत लिखना, ये ऐसे वो रट्टे वाले लोग लिखते हैं, ऐसे ऐसे चलते जाते हैं वो लाइन से, ऐसे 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 करके पूरे पेज भर देते हैं। और मैं जब एग्जाम देता था तो मैं साइड से देखता था, मैंने कहा यार मैं कुछ पढ़ के आया भी नहीं आया हूँ, क्योंकि वहां रट्टे वाले लोग ऐसे ऐसे जनरेटर की तरह, ऐसे नहीं चलना अपने को। देखो इस तरह से भी नहीं लिखना अपने को, अपने को कैसे लिखना है वो देख लो आप। हमें इस तरह से लिखना है, जो भी हमारे बड़ा आंसर आता है उसे हमें एरो की फॉर्म में लिखना है। जैसे यहाँ पे कुछ लिखा, ठीक है, नाउ नाउ कोमा, फिर यहाँ पे लाइन नाउ, वो जो प्रोसेस होती है ना ये एरो में लिखो। एरो में लिखोगे टीचर अट्रैक्ट होगा कि यार इसने लिखा क्या है, चलो एक बार पढ़ लेते हैं। और अगर आप थ्योरी में लिखोगे इस तरह से, कौन पढ़ेगा, सीधा राइट फोर मार्क्स, हो गया बात खत्म। भले आप कितने ही अच्छे कंटेंट लिख के आ जाओ, क्योंकि कई बच्चे कंपेयर करते हैं बाद में कि सर उसने तो मेरे से कम पढ़ाई करी, उसने तो मेरे बराबर भी पढ़ाई नहीं करी तो भी उसके ज्यादा मार्क्स थे। हो सकता है उसने ये पैटर्न फॉलो किया हो, या फिर एग्जामिनर का मूड अच्छा हो, दो ही रीजन हो सकते हैं, ठीक है। तो एग्जामिनर के मूड वाला रीजन तो कभी कभार होता है, पर यह पैटर्न जरूर फॉलो करना, क्योंकि ये पैटर्न फॉलो करोगे तो एग्जाम में अच्छे मार्क्स मिलेंगे। तो आज के इस लेक्चर में हमने देखा सेक्शन ए को कैसे अटेम्प्ट करना है, सेक्शन बी को कैसे अटेम्प्ट करना है, सेक्शन सी को कैसे अटेम्प्ट करना है, क्वेश्चन को कैसे लिखना है, मतलब क्वेश्चन के आंसर को। अब देखो रिएक्शन में भी मेरे पास काफी कमेंट आते हैं कि सर रिएक्शन स्टार्ट कैसे करें। जैसे मान लो आपको ऑर्गेनिक में एल्डोल कंडेंसेशन दे दी, अब आप बोलते हो सर टेन मार्क्स में एल्डोल पूछिए क्या लिखे, सिर्फ रिएक्शन लिख के छोड़ दें या मैकेनिज्म लिख के छोड़ दें। तो देखो एक बात बताओ, सबसे पहले आपको देना है इंट्रोडक्शन। कैसे दोगे? Aldol condensation is the process in which aldehyde and ketone react. सबसे पहली बात कि यहां पर सिर्फ एल्डोल कंडेंसेशन एल्डिहाइड कीटोन देते हैं, पहला पॉइंट ये हो गया। दूसरा पॉइंट, यहां पर अल्फा हाइड्रोजन जरूरी होते हैं। तीसरा पॉइंट, अल्फा हाइड्रोजन क्या होते हैं ये भी बताओ, क्योंकि आप ऐसे समझो कि सामने वाले को कुछ भी नहीं आता और आप बिल्कुल बेसिक तरह से बताओ उसको। फिर आप बताओ कि यहाँ पर रिएजेंट क्या है, किसकी प्रेजेंस में रिएक्शन होती है। फिर आप बताओ कि इसमें मीडियम कौन सा है, समझ रहे हो? इस तरह से आप पहले सजाओ, उसके बाद आप लिखो रिएक्शन, यहां लिखो रिएक्शन। इन सब के बाद ये सारे पॉइंट्स लिखने के बाद आपको लिखनी है रिएक्शन। रिएक्शन लिखने के बाद लिखो मैकेनिज्म। क्या लिखोगे? मैकेनिज्म। और मैकेनिज्म लिखने के बाद इसी को एक्सप्लेन कर दो। जैसे एक एग्जांपल मैं देता हूं, Aldehyde are oxidise into carboxylic acid. अब इसको लैंग्वेज कैसे बनाओगे बताओ, जल्दी से बताओ। इसको लैंग्वेज ऐसे बनाओगे ना, aldehyde undergo oxidation and it form carboxylic acid. तो जो मैकेनिज्म की हर लाइन है उसको अपनी लैंग्वेज बनाओ और लैंग्वेज बना के आंसर लिखो, मैं देखता हूं कैसे मार्क्स नहीं आते। तो इस तरह से आंसर लिखने चाहिए, हमें रट्टाफिकेशन नहीं करना है यहाँ। ऑर्गेनिक में रट्टाफिकेशन कुछ भी नहीं है। E one E two S N one S N two सब में कंसेप्ट है, हर चीज में कंसेप्ट है, चाहे वो डिजीज ही क्यों ना हो आपकी। कुछ होता है रट्टा मारने वाले तो उनका मैं कुछ भी नहीं कर सकता, जैसे एंजाइम का classification E C one one, E C one one two, तो उसका कुछ नहीं कर सकते, वो भी मैंने रटवा दी है। पर सारे लेक्चर मिल जाएंगे आपको हमारी प्लेलिस्ट में, और अगर फिर भी कोई डाउट रहता है आपको तो कमेंट सेक्शन में कमेंट करो, और ये मैक्सिमम शेयर करना, क्योंकि शेयरिंग इज केयरिंग। आप केयर करोगे मतलब आप शेयर करोगे तो मैं केयर करूंगा, ठीक है। वैसे मैं करता हूं आपकी हर एक को टाइम पर रिप्लाई वगैरह सब कुछ। आई होप आपको क्लियर हुआ होगा कि आपको कैसे आंसर लिखना है, सेक्शन ए कैसे लिखना, बी कैसे लिखना, सी कैसे लिखना, किसको पहले अटेम्प्ट करना, किस तरह से आंसर की फॉर्मेट बनानी, सब कुछ। फिर भी कोई डाउट है, मेरा कमेंट सेक्शन लंबा चौड़ा है। और बार बार मुझे ये मत पूछा करो कि सर नोट्स कहाँ से डाउनलोड करें। नोट्स के लिए व्हाट्सएप प्रीमियम ग्रुप है, जुड़िए, मेल कीजिए guptashubham2323@gmail.com, आपको मेल मैं दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में। Have a nice day, thank you, subscribe and share for more.